जब हम बात करते हैं क्लेंजिंग की या डिटॉक्स की, तो हम बॉडी की करा के आते हैं, है ना। हम कहीं जाते हैं, चार पाँच दिन, हफ्ता दस दिन रहते हैं, हम कहते हैं डिटॉक्स कराया। किसका डिटॉक्स कराया? बॉडी का कराया। और वो कराने के बाद भी वापस आकर फिर हम उसको सस्टेन भी नहीं करते हैं, वापस आकर फिर वही खाना खाना शुरू कर देते हैं। कहते हैं अब अगले साल फिर जाएंगे, कहते हैं ना ऐसा। कई लोग तो एयरपोर्ट और स्टेशन पे ही फिर से खाना शुरू करते हैं, इतने दिन से वहाँ कच्चा पच्चा ऐसे ही खा रहे थे, अभी कुछ तो खाएंगे। So detox is not something that has to be done. Cleansing is a way of living. It is not गंदा करते जाए फिर उसको क्लेंस करते जाए, फिर करते जाए, फिर क्लेंस करते जाए। तो अगर क्लेंस करेंगे भी तो हमें बेनिफिट होगा, लेकिन जितना टाइम उसको ऑपोजिट कर रहे हैं उसका भी तो असर हो रहा है ना सारा दिन। सो स्पिरिचुअलिटी हमें ये नहीं सिखाती कि डिटॉक्स करना है, ये सिखाती है कि वैसे ही रहना है। We have to live that way. It is not something that has to be done once in a while. It has to be a way of living, way of living. हमारे गट का और माइंड का डायरेक्ट कनेक्शन है। है कनेक्शन? है कनेक्शन। जब हम स्कूल में थे और एग्ज़ाम के एक दिन यहीं कुछ कुछ होता था, यहाँ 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 नहीं होता है। कहाँ होता था? यहाँ ही होता था। अगर पब्लिक टॉक पहली बार देने जा रहे हैं, इंटरव्यू पहली बार देने, तो यहाँ ही कुछ तो होता है। तो जैसे यहाँ कुछ होगा वो यहाँ होगा, और जैसे यहाँ कुछ होगा तो भी यहाँ होगा, राइट? तो भी यहाँ होगा। तो दोनों का एक दूसरे से कनेक्शन है। लेकिन over a period of time, जब हम स्कूल में थे तो नॉर्मली सब माइंड ठीक चल रहा है, ठीक चल रहा है, वो एग्ज़ाम के थोड़े दिन पहले स्ट्रेस था तो उसका इफ़ेक्ट हमें अपने गट पर पता चलता था। लेकिन अगर हम उस स्ट्रेस्ड स्टेट में नॉर्मल रहने लग जाएं, कोई चीज़ जब कभी-कभी होती है, जैसे दिल्ली की हवा दूषित है, तो जो बाहर से आते हैं कहते हैं ओ आप लोग कैसे रहते हो यहाँ पे। हमने कहा क्यों, वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमें आदत पड़ गई है उसकी। लेकिन जो बाहर से आएगा वो कहेगा ओ नींद नहीं आ रही थी, खांसी हो रही थी। तो कोई चीज़ अगर कभी-कभी होती है तो उसका इफ़ेक्ट नोटिसेबल होता है, लेकिन अगर वो रोज़ होने लगे तो इफ़ेक्ट तो हो रहा है, लेकिन हमें अवेयरनेस नहीं होगी कि इफ़ेक्ट हो रहा है, क्योंकि हमने अपने आप को उस इफ़ेक्ट के साथ भी क्या कर लिया है, एसिडिटी हो रही है तो हो रही है, उसमें क्या एंटी एसिड खा लो, तो कहते हैं खाओ चलो। तो हमने उस इफ़ेक्ट को भी क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया है। लेकिन हम उसको एक्सेप्ट कर भी लें, इसका मतलब ये तो नहीं है कि जो हो रहा है वो हेल्दी हो रहा है, वो नहीं हो रहा है। तो अब दोनों में से किसको चेंज करना है, इसको करना है या इसको करना है, कौन सा ज़्यादा ईजी है? अच्छा, माइंड को चेंज करना ज़्यादा ईजी है कि खाने पीने को चेंज करना ज़्यादा ईजी है? किसको चेंज करना ज़्यादा ईजी है? और अगर दोनों को थोड़ा थोड़ा कर लो तो दोनों चीज़ें ईजी हो जाएंगी। हम ऐसे समय पर चल रहे हैं कि अगर हम बेस्ट खाना भी खा रहे हैं तो भी वो कहाँ से आया, कैसे आया, कैसे ग्रो हुआ, it's not completely in our control, unless आप खुद ही उसको ग्रो कर रहे हो, खुद ही हर चीज़ कर रहे हो। तो कुछ चीज़ें हैं जो कम्प्लीटली हमारे कंट्रोल में नहीं होती हैं, फिर भी हम अपनी तरफ से जितना उसका ध्यान रख सकें हम करते हैं। इस सृष्टि पर एक ही चीज़ है सिर्फ जो कम्प्लीटली हमारे कंट्रोल में है, एक ही। बाकी सब चीज़ पे कोई कोई और बातों का भी इन्फ्लुएंस होता है। जैसे अगर आज आप अपने गार्डन में भी सब्जी उगा रहे हो, लेकिन हवा तो फिर भी दूषित है ना, और अगर हवा दूषित है तो पानी दूषित है। तो भले आपको लगे आप खुद उगा रहे हो, आप ऑर्गेनिक कर रहे हो, आप सब कुछ कर रहे हो, लेकिन हवा को तो नहीं आप कंट्रोल कर सकते, आप पानी को तो नहीं कंट्रोल कर सकते जो आ रहा है आपके घर, वो वही पानी जा रहा है उस पौधे को। तो ये सारी जो आउटर एलिमेंट्स होती हैं हम ध्यान रख सकते हैं, लेकिन टू अ सर्टन एक्सटेंट सब कुछ हमारे कंट्रोल में नहीं है। एक ही चीज़ है इस पूरी सृष्टि पर, एक ही चीज़ है जो पूरी तरह से हमारे कंट्रोल में है, जिस पर किसी और चीज़ का इन्फ्लुएंस नहीं हो सकता। वो कौन सी चीज़ है? हाँ, जिस पे ना हवा का असर होता है, ना पानी का होता है, ना लोगों का होता है, ना सिचुएशंस का होता है। उसका कंट्रोल सिर्फ किसके पास है? यहाँ। लेकिन उसको ही हमने कह दिया कि ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो वो चीज़ें वैसे ही कंट्रोल में नहीं थी, जो है उसको कह दिया वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो ओवरऑल हमने कह दिया nothing is in my control now. और जब nothing is in my control हुआ तो फिर उसका इफेक्ट तो आना शुरू होगा ही। तो क्या हमारा मन, हमारा थॉट प्रोसेस हमारे कंट्रोल में है? है? नहीं। यहाँ जो चलता है, एक थॉट के बाद एक थॉट के बाद एक थॉट के एक बाद एक थॉट चल रही है ना कंटिन्यूसली, ये हमारी चॉइस से चल रही है या अपने आप चल रही है?
ये थॉट्स कौन चला रहा है? हमारा मन। हाँ, तो किसका मन? हमारा नहीं, मेरा मन। तो मेरे मन को कौन चला रहा है? मेरा मन चला रहा है, तो मेरे मन को कौन चला रहा है? क्या थॉट चल रही है वो कौन डिसाइड कर रहा है? कितनी थॉट्स चलती होंगी सारा दिन, लेकिन जो चल रही है क्या वो हमारी चॉइस की चल रही है? तो किसकी चॉइस की चल रही है? एनवायरनमेंट की चॉइस से चल रही है। हाँ, यहाँ आने के बाद थॉट्स में थोड़ा कोई चेंज आया? आया? अच्छा, क्या चेंज आया? पॉजिटिव एनर्जी आ रही है। तो फिर पॉजिटिव एनर्जी आने से थॉट्स चेंज हो गई? काफ़ी चेंज हुई। फिर यहाँ से वापस कब जाना है? कल जाना है? ओह, तो और फिर वापस जाने के बाद फिर वहाँ कहेंगे वहाँ की एनर्जी आ गई, तो फिर थॉट्स चेंज हो गए। यहाँ हम इसलिए नहीं आते हैं, यहाँ हम इसलिए नहीं आते हैं कि हमें एक दिन दो दिन के लिए पॉजिटिव फील करना है। हम इसलिए नहीं आते हैं, हम यहाँ इसलिए आते हैं कि कुछ ऐसा सीख लें जिससे इसको हमेशा ही, इसकी पॉजिटिव एनर्जी बनाई किसने? सड़क पे ही है कैंपस, इतना सा चार कदम चलो तो सड़क है, सड़क पे गए तो दूसरी कंपनीज हैं, उधर घुसो तो अलग एनर्जी है, इस तरफ टर्न करेंगे तो घर है, घर में जाएंगे तो अलग एनर्जी है। तो ये कोई दुनिया से अलग थोड़ी है, कोई पहाड़ों पे अलग अलूफ थोड़ी है कोई जगह, यही है शहर के बीच, लोगों के बीच एक मकान है ये, और क्या है? एक मकान है जिसमें लोग रहते हैं, वो भी मकान है, उसमें भी लोग रहते हैं। यहाँ भी काम होता है, सामने कंपनी में भी काम होता है। So what is creating the positive energy? There is nothing special that is creating the positive energy. तो एनवायरनमेंट ही तो किसने क्रिएट किया? एनवायरनमेंट कौन क्रिएट करता है? हम एक मंदिर में जाते हैं, वो भी शहर के बीचों बीच ही होता है, होता है ना? लेकिन जैसे ही हम मंदिर में घुसते हैं एनर्जी अलग। शहर के बीचों बीच है, मार्केट के इधर इधर भी रश है, इधर भी रश है, इधर भी ट्रैफिक है, जैसे ही मंदिर के अंदर गए एनर्जी अलग। किसने क्रिएट की?
किसने क्रिएट की? हमने क्रिएट की। कैसे क्रिएट की कि जितनी देर हम उस मंदिर में हैं उतनी देर हमारी थॉट प्रोसेस कैसे होने लगती है? परमात्मा को याद कर रहे हैं, परमात्मा को शुक्रिया कर रहे हैं, फिर हम प्रार्थना कर रहे हैं, जाप कर रहे हैं, मंत्र बोल रहे हैं, वो सब हाई एनर्जी वर्ड्स होते हैं। तो जब हम हाई एनर्जी थॉट्स क्रिएट करते हैं, हम हाई एनर्जी वर्ड्स क्रिएट करते हैं, हाई एनर्जी एनवायरनमेंट बन जाता है। एनवायरनमेंट हमें नहीं क्रिएट करता, हम एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं। अभी अगर हम इसी कमरे के अंदर गलत एक दूसरे से बात करना शुरू कर दें, फिर आर्ग्यूमेंट क्रिएट हो जाए, फिर झगड़ा हो जाए, तो पंद्रह मिनट में इस कमरे की एनर्जी चेंज हो जाएगी। It will change. So it is not energy creates us, it is we create this energy. लेकिन क्वेश्चन सिर्फ ये होता है कि जिस तरह से हम प्लेस ऑफ वर्शिप में जाकर पॉजिटिव वर्ड्स, पॉजिटिव थॉट्स, मतलब पॉजिटिव भी नहीं, प्योर, एलिवेटेड, वो क्रिएट कर सकते हैं, क्या हम अपने वर्क प्लेस पे, घर पे वो कर सकते हैं? कर सकते हैं। जो वोकैबुलरी हमारी प्रेयर की होती है, प्रार्थना की होती है, क्या वो सारा दिन की हमारी भाषा बन सकती है? बन सकती है, नहीं बन सकती है? हाँ जी। If we understand that, if we understand the power of that. जब आप यहाँ बैठे हैं तो सिर्फ इस पर नहीं असर हो रहा है, आपकी बॉडी पर भी असर हो रहा है उसका, आपकी बॉडी पर भी असर हो रहा है इसका, क्योंकि हम हाई वाइब्रेशनल प्लेस के अंदर बैठे हुए हैं। अब यहाँ पर हमें पॉजिटिव असर हो रहा है, ये हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन हर रोज़ हम पर नेगेटिव असर हो रहा है, वो हमें नहीं दिखाई देता है, क्योंकि हम हर रोज़ हैं उस एनर्जी के अंदर। जैसे अभी हम यहाँ से अगर बाहर जाएं कोई और जगह पर, हमें फ़र्क दिखाई देता है कि साफ हवा है, लेकिन यहाँ रोज़ हैं तो गलत नहीं लगता है। जहाँ हम रोज़ होंगे हम उसके साथ क्या हो जाते हैं, अडेप्ट हो जाते हैं। लेकिन अगर हम अडेप्ट भी हो जाएं तो भी इसका मतलब ये थोड़ी है कि इस हवा का असर हमारे पर नहीं हो रहा है, असर तो फिर भी हो रहा है, हम अडेप्ट हो गए हैं उसके साथ। लेकिन वो अडेप्ट होना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि अडेप्ट होने से हम चेंज करने की कोई कोशिश नहीं कर रहे हैं। तो एक चीज़ पक्की करनी है, अगर यहाँ की पॉजिटिव एनर्जी मेरे माइंड और बॉडी पर असर कर रही है, इज़ अ प्रूफ कि वहाँ की ऑपोजिट एनर्जी भी मेरे माइंड और बॉडी पर असर कर रही होती है। चलो ऑफिस में तो बहुत सारे और लोग भी होते हैं, घर की एनर्जी कौन क्रिएट करता है?
हमारे घर की एनर्जी कौन क्रिएट करता है? अगर हम हर रोज़ टोटल कितने घंटे होंगे हम घर पे, रात को सोने के लिए, सुबह एक दो घंटा, शाम को एक दो घंटा, अगर उतने घंटे भी आपने हाई वाइब्रेशनल एनर्जी में आप रह लिए, आप बाकी के आठ दस घंटे बाहर बहुत आराम से हैंडल कर लेंगे। अगर आपकी रात की डीप स्लीप एक हाई एनर्जी स्पेस में हो गई, आप अगले दिन कोई भी क्राइसिस हैंडल कर सकते हैं। तो इम्पोर्टेंट ये नहीं है ओ पर ऑफिस में ऐसा है, पर दुनिया में ऐसा है, वो सब छोड़ दो। घर तो अपना है ना, घर तो अपना है, उस घर के अंदर वो कमरा तो अपना है। चलो घर भी बोलेंगे नहीं पर वो लोग वो लोग, चलो कमरा तो अपना है। अपनी स्पेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू करते हैं कि मुझे अपनी स्पेस कैसे बनानी है, हाई वाइब्रेशनल स्पेस। तो क्या हम अपने घर की एनर्जी को हाई वाइब्रेशनल स्पेस बना सकते हैं? बना सकते हैं। उसके लिए हमें क्या करना है? सिर्फ किसको चेंज करना है? थॉट्स एंड वोकैबुलरी, भाषा। पॉजिटिव थिंकिंग का मतलब ये नहीं होता है हाँ ये हो जाएगा, हाँ ये हम कर लेंगे, ये पॉजिटिव थिंकिंग नहीं है सिर्फ। पॉजिटिव थिंकिंग मतलब मेरी हर थॉट एक प्योर हाई वाइब्रेशनल थॉट होनी चाहिए। मेरी हर थॉट में जो हर वर्ड है, थॉट भी एक तीन चार वर्ड से बनेगी ना। सपोज मैं यहाँ आकर कहूँ ये कमरा बहुत अच्छा है, ये मेरी थॉट है, this room is beautiful is my thought, but this room is beautiful has four words, has four words in it. तो प्योर एलिवेटेड एनर्जी अर्थात मेरा हर वर्ड, उस हर वर्ड के अंदर एनर्जी कौन सी होनी चाहिए? इसीलिए जब हम कहते हैं ओम शांति, it's a high energy word, it is saying I am a peaceful soul. अब इसका असर हम पर काम आएगा, लेकिन जब हम सारा दिन बोलते हैं I am stressed, I am tired, I am irritated, I am busy, I am worried, उसका असर आ रहा है वो तो नहीं दिखता, नहीं दिखता। और फिर उसका असर सिर्फ यहाँ नहीं आ रहा, उसका असर बॉडी पर आ रहा है। इसीलिए फिर डॉक्टर्स क्या कहते हैं, लाइफस्टाइल डिजीज़। फिर जैसे ही वो लाइफस्टाइल कहते हैं, हम अपनी बॉडी की डाइट, एक्सरसाइज चेंज करते हैं, मन के लिए चेंज नहीं करते।